नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं रोहित भार्गव New Atulya Academy के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर आप सभी के साथ हूं। दोस्तों हम यहां पर बात करेंगे देश का पहला ड्रोन स्कूल। जी हां, मध्य प्रदेश में युवाओं को तकनीक के क्षेत्र में आगे ले जाने के लिए मध्य प्रदेश में यहां पर पहली बार, या कह सकते हैं कि देश का पहला ड्रोन स्कूल मध्य प्रदेश के ग्वालियर में खोला जा रहा है। इस ड्रोन स्कूल के खुलने से मध्य प्रदेश में तकनीकी को बढ़ावा मिलेगा। यह स्कूल मध्य प्रदेश के ग्वालियर में खोला जा रहा है। अब इस स्कूल के खोले जाने के क्या उद्देश्य है, क्या-क्या इसमें तकनीकें रहेगी, इसके बारे में हम यहाँ पर विस्तृत रूप से बात करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हम बात अगर करें कि ग्वालियर में, जी हाँ ग्वालियर में, अब ग्वालियर में दोस्तों राज्य का पहला drone school, first drone school खोला जा रहा है। इस स्कूल में कई तरह की तकनीकी सुविधाएं, मैंने आपको कहा था कि यहाँ पर टेक्नोलॉजी को, किसको, टेक्नोलॉजी को बढ़ावा दिया जाएगा। इसी टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देने के लिए शिक्षा की दुनिया में, कहाँ पर, शिक्षा जगत में, शिक्षा की दुनिया में एक नई शुरुआत हो रही है। और इस शिक्षा की दुनिया में नई शुरुआत मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और साथ ही साथ यहाँ पर केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री, मैंने क्या कहा, केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री यहाँ पर ज्योतिरादित्य sindhiya और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान इस, इस शिक्षा जगत में जो शुरुआत हो रही जा रही है, इसकी शुरुआत इनो, इन दोनों ने मिलकर करी। और इसके लिए एक कार्यक्रम हुआ था। इस कार्यक्रम का आयोजन कहां पर हुआ था, ग्वालियर में। तो उद्घाटन समारोह में दो व्यक्ति उपस्थित रहे थे, माननीय मुख्यमंत्री जी और केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री। अगर मैं बात करूं कि इस टेक, इस टेक्नोलॉजी में क्या-क्या होगा, तो इस, इस स्कूल में ड्रोन नियंत्रण, क्या ड्रोन नियंत्रण एवं तकनीकी, तकनीक का क्या दिया जाएगा, प्रशिक्षण। यहां पर आपको क्या दी जाएगी मेरे दोस्तों, ट्रेनिंग दी जाएगी, ठीक है। साथ ही साथ इसका उद्देश्य युवाओं में, युवाओं में ड्रोन, ड्रोन तकनीक क्षेत्र में रोजगार उपलब्ध कराना, क्या रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना। और ये ग्वालियर सहित मध्य प्रदेश के ग्वालियर सहित, ध्यान से सुनना, इंदौर, जबलपुर, भोपाल तथा सतना में भी स्थापित भविष्य में किए जाएंगे, लेकिन पहले कहां पर दोस्तों, ग्वालियर में। और अगर मैं बात करूं इसके अलावा इस तकनीक का उपयोग, ठीक है, इस ड्रोन टेक्नोलॉजी का उपयोग हमको मिलता है दोस्तों प्रमुख रूप से कृषि के क्षेत्र में भी। दोस्तों कृषि में यहाँ पर दवाइयों के छिड़काव के लिए, दवाइयों के छिड़काव के लिए, फसल का मूल्यांकन करने के लिए, आपका जो भूमि का सर्वेक्षण होता है, कीटनाशक दवाइयों के छिड़काव के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। अगर मैं बात करूं कि ये जो है दोस्तों ड्रोन तकनीक है, ये मध्य प्रदेश में इस तकनीक की स्वामित्व योजना किसके तहत? एक योजना है स्वामित्व योजना, जिसके तहत भूमि का सर्वेक्षण किया जाता है एवं मापन किया जाता है। तो भूमि सर्वेक्षण एवं मापन में इस तकनीकी से यहाँ पर बहुत सहायता मिलेगी। और भूमि सर्वेक्षण एवं स्वामित्व किस योजना के तहत किया जा रहा है? स्वामित्व योजना के तहत। अगर बात करें दिसंबर 2021 में gwaliar में ड्रोन मेले का आयोजन किया गया था, यानी पिछले वर्ष 2021 में इसका आयोजन किया गया था। साथ ही साथ ड्रोन तकनीकी से जुड़ी लगभग 20 कंपनियों ने इस मेले में भाग लिया था। और बात करें कि ये मानव युक्त और मानव रहित हवाई वाहनों का नियंत्रण आपके नागरिक उड्डयन मंत्रालय के अंतर्गत आता है। तो यह जानकारी दोस्तों मध्य प्रदेश के gwaliar के संदर्भ में मैंने आपको पूरी दी है। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये आपको डाटा अच्छा अच्छा लगा होगा। दोस्तों यहां से परीक्षा में कई सारे प्रश्न बन सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।